प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का। हम लोग पढ़ रहे हैं B.Sc. 2nd year की Thermodynamics। पिछले लेक्चर में हमने Entropy के बारे में कंप्लीट स्टडी की थी। आज भी हम Entropy से रिलेटेड दो इंपॉर्टेंट टर्म्स यानी कि Entropy की कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज हम लोग स्टडी करने वाले हैं। पहली बात तो यही है कि ये जो Entropy है, it measures the unavailable energy के लिए principle of degradation of energy को डिफाइन और एक्सप्लेन कर पाएंगे। और दूसरी एक टर्म है जो हम डिस्कस करेंगे आज, वो है entropy measures the degree of disorder. तो चलिए शुरुआत करते हैं entropy as a unavailable available energy. और प्यारे बच्चों, साथ साथ में बिल्कुल इसी से हम पढ़ पाएंगे principle of degradation of energy. हमें इस लॉ को, इस प्रिंसिपल को एक्सप्लेन भी करना है, इसकी स्टेटमेंट भी देनी है और फिर इसको प्रूव भी करेंगे और इसको समझेंगे भी। तो आज तीन महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो Entropy से रिलेटेड है वो आप समझ पाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा कि discuss the entropy as a unavailable energy, या फिर यह आएगा कि state and explain the principle of degradation of entropy, ये भी हम लोग डिस्कस करेंगे।
In terms of
और लास्ट में एक क्वेश्चन हम लोग तैयार करेंगे यहां पर कि show that entropy measure the degree of disorderness. तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं entropy as unavailable energy. Entropy के बारे में मैंने पिछली बार बताया था, अनअवेलेबल एनर्जी उस एनर्जी को कहते हैं जो यूजफुल वर्क में कन्वर्ट नहीं होती, जो मतलब हम यूज नहीं कर सकते पुनः, ऐसी एनर्जी को अनअवेलेबल एनर्जी, यानी कि जो हमारे लिए अवेलेबल नहीं है, जिसे हम वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो चलिए इसके लिए एक हम कार्नोट इंजन कंसीडर कर लेते हैं। कंसीडर कार्नोट इंजन, इसी की सहायता से हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। Carnot engine working between given source and sink at a temperature T1 degree Kelvin and T2 degree Kelvin respectively. ये है, ये हमने कार्नोट इंजन। अब हम यहां से देखिए आप, मैं आपको बताना चाहता हूं, मान लो आपने पहले डिस्कस किया हुआ है कार्नोट इंजन, वह हमने देखा था कि सोर्स से T1 टेम्परेचर पर हीट एब्जॉर्ब की जाती है, यानी कि is the amount of heat absorbed at temperature T1 degree kelvin. ये देखिए, इतनी हीट सोर्स से ली, कुछ वर्क हुआ, फिर जो बाकी बच गई जिसे वर्क में कन्वर्ट जो नहीं हो पाई वो हीट सिंक को रिजेक्ट हो गई। ये देखिए Q2 क्या है, Q2 is the amount of heat rejected to sink at temperature T2 degree kelvin. इतनी हीट ली, कुछ वर्क हुआ और बाकी की हीट सिंक को दे दी जो वर्क में कन्वर्ट नहीं हो पाई। इसी हीट को हम कहते हैं, जो सिंक को ट्रांसफर की है, इसी हीट को हम क्या कहते हैं, अनअवेलेबल एनर्जी। यानी कि यही है हमारे लिए अनअवेलेबल। संसार में यही एनर्जी जो है लगातार बढ़ती जा रही है और अवेलेबल जो एनर्जी जो वर्क में कन्वर्ट होती है वो कम होती जा रही है। अब बताइए, जैसे Q1 हीट सोर्स से ली, Q2 हीट सिंक को ट्रांसफर कर दी, तो कितनी एनर्जी यूजफुल वर्क में कन्वर्ट हो गई? तो ये देखिए, therefore amount of heat, amount of heat converted into useful work, प्यारे बच्चों बता सकते हो कितनी है? ये हो जाएगी W is equal to Q1 minus Q2। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। यहीं से हम इन दोनों ही बातों को डिस्कस करेंगे कि Entropy का संबंध अनअवेलेबल एनर्जी से कैसे है। साथ में हम ये भी स्टेटमेंट देंगे यहाँ से कि principle of degradation of energy आखिर है क्या। चलिए, ये हमें पता चल गया है। अब हम वापस आते हैं अपने कार्नोट इंजन पर। कार्नोट इंजन की एफिशिएंसी हमने आपको बताई थी in terms of heat as well as temperature की फॉर्म में, तो वहां से देखते हैं, यानी कि दी एफिशिएंसी ऑफ, देखिए हमें पता होना चाहिए हम करने क्या जा रहे हैं। हमारा मेन फोकस है अनअवेलेबल एनर्जी में, यानी कि Q2 को निकालेंगे और उसके लिए हम यूज क्या कर रहे हैं, एफिशिएंसी ऑफ कार्नोट इंजन। ये देखिए प्यारे बच्चों, एफिशिएंसी क्या होती है आप जानते हैं। हीट की टर्म में अगर हम कहें तो Q2 माइनस Q1, और अगर हम इसे टेम्परेचर की फॉर्म में लिखना चाहें तो ये क्या होगी, 1 minus T two by T one. अब क्योंकि ये दोनों ही बराबर हैं तो 1 से 1 और इनको कैंसिल कर देंगे तो हमारे पास आएगा Q2 by Q one it is equal to T two by T one. ये देखिए, यहां से हम Q2 की वैल्यू निकाल लीजिए। देखिए Q2 क्या है, Q2 equal to, ये देखिए Q1 को हम राइट साइड में लेके जा रहे हैं और नीचे तो T, ये Q1 यहाँ था तो Q1 by T1 और इंटू T2 है। Q1 by T1 क्या है, ये तो Entropy है। अब देखिए हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में कि entropy of the universe always increases और रिमेन्स कांस्टेंट, या तो कांस्टेंट रहती है या फिर इंक्रीज करती है, कभी भी Entropy कम नहीं होती। यानी कि यही तो Entropy है Q1 by T1, और ये हमेशा इंक्रीज होती है। और जब ये इंक्रीज होती है तो सीधा मतलब क्या है कि Q2 increase होती है। Q2 क्या है, अनअवेलेबल एनर्जी है, ये इंक्रीज होती है। और जब ये इंक्रीज होती है, ये देखिए, तो जो यूजफुल एनर्जी वर्क में कन्वर्ट होती है वो डिक्रीज होती है, और इसे ही कहते हैं degradation of energy. यानी कि अनेबल अवेलेबल एनर्जी हमेशा इंक्रीज करती है, यूजफुल एनर्जी का हमेशा डिक्रीज होता रहता है इस यूनिवर्स में, जिसे हम कहते हैं principle of degradation of energy. Degradation energy का मतलब होता है यूजफुल एनर्जी की कमी होती जा रही है। And this equation gives the entropy and unavailable energy के बीच में रिलेशन, या unavailable energy in terms of entropy. तो प्यारे बच्चों चलिए इसी को ध्यान में रख के हम principle of degradation of energy की स्टेटमेंट देते हैं। Principle of degradation of energy क्या है, हमने अभी तक की स्टडी में पाया कि Entropy इस यूनिवर्स की या तो कांस्टेंट रहती है या फिर इंक्रीज करती है। कांस्टेंट रहती है रिवर्सिबल प्रोसेस के दौरान और बढ़ती है इरिवर्सिबल प्रोसेस के दौरान, लेकिन कभी भी Entropy कम नहीं होती। और इसका मतलब है Entropy हमेशा इंक्रीज करती है। इसे हम यही तो कहते हैं principle of degradation of energy, या हम इसे ये भी कह सकते हैं principle of increase of increase of entropy. तो प्यारे बच्चों चलिए इसकी स्टेटमेंट क्या हुई, क्या आप यही तो कहेंगे दी Entropy. मेरे साथ साथ आप नोट्स बनाते रहिए और अपने हाथ से नोट्स बनाना बहुत ही आसान होता है, बहुत अच्छा रहता है, इससे कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है। लेकिन प्यारे बच्चों इसके साथ अगर आपको ये नोट्स बिल्कुल इसी फॉर्म में चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक लेकर के उसे डाउनलोड करके अपने पास रख लें, ताकि आप में इसमें जो भी कुछ लिखा हुआ है वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। यानी यूँ समझ लीजिए आपके लिए बहुत ही एक अच्छे तरीके से बिल्कुल अपनी निजी लैंग्वेज में, जो एक स्टूडेंट की लैंग्वेज होनी चाहिए पेपर में लिखने के लिए, उस फॉर्म में आपके नोट्स तैयार किए गए हैं ताकि आप मैक्सिमम या 100% स्कोरिंग कर सकें। हम बात कर रहे थे कि ये देखिए principle of degradation of energy है क्या। The entropy of an isolated system, ये देखिए मेरे साथ साथ आप लिखते रहें, isolated system either remain constant और इंक्रीजेस, डिपेंड किस बात पे करता है, depending on that the process is process is reversible और इरिवर्सिबल, यानी कि Entropy कभी भी कम नहीं होती। और यही है principle of degradation of energy या principle of increase of entropy. आप इसे जैसे कि प्रूव करना हो या एक्सप्लेन करना हो तो आप इस तरीके से, जैसे हम लोग अभी बात ही कर रहे थे, कार्नोट इंजन लेके चलेंगे और उसकी सहायता से हमने यहाँ पर प्रूव कर दिया कि Q two Q one by T one into T two, ये आपको करना ही होगा यहाँ तक। अब यहाँ से देखिए Q one by T one क्या है, ये Entropy है और Entropy हमेशा इंक्रीज करती है, क्योंकि जैसा कि हम इस स्टेटमेंट के साथ और हमने लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में भी ये बात पढ़ी थी कि Entropy ऑलवेज इंक्रीजेस, और वही चीज़ यहाँ पर भी है। जब Entropy इंक्रीज करेगी तो फिर अनअवेलेबल जो एनर्जी है वो भी इंक्रीज कहती है, यानी कि अकॉर्डिंग दिस इक्वेशन या using equation 1 as entropy increases, increases, so unavailable, unavailable energy also increases. और जब अनअवेलेबल एनर्जी इंक्रीज होगी तो ये देखिए, तो फिर जो यूजफुल एनर्जी जो वर्क में कन्वर्ट होती है वो डिक्रीज होगी। So the useful energy energy decreases, useful energy decrease होना, एंड इट इज कॉल्ड, यही है, आप यही लिखेंगे, it is called principle of degradation of energy. ये है। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से आपको क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा जो हम शुरू में लेके चले थे क्वेश्चन कि explain the entropy in terms of unavailable energy या show that entropy measures the unavailable energy. घुमा फिरा करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं, या state and explain the principle of degradation of energy और principle of increase of entropy.
और इससे रिलेटेड जो छोटे क्वेश्चंस भी अगर आपसे पूछे जाएं तो उसका भी आप जवाब दे सकते हैं। चलिए एक दूसरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हम डिस्कस कर लेते हैं कि entropy as measure the degree of disorder. Entropy as the measure of measure of degree of disorder, और इसे रैंडमनेस भी कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये हम हमें देखना है कि ये जो रैंडमनेस है, Disorderness है, ये Entropy से डायरेक्ट लिंक है, यानी कि जैसे जैसे Entropy बढ़ती है तो Disorderness भी बढ़ती है। कैसे? चलिए हम Entropy की डेफिनेशन से ले, लेके चलते हैं। The change in entropy of a system of a system is defined as, इस तरह से हम इसको डिफाइन करेंगे। देखिए, ds is equal to dq by T, ये है डेफिनेशन Entropy चेंज की। इसे हम इक्वेशन नंबर वन दे देते हैं। अब देखिए, किसी सिस्टम में अगर हम हीट सप्लाई करते हैं, हीट देते हैं उसका टेम्परेचर कांस्टेंट रखते हुए, जब dq इंक्रीज होगा तो फिर Entropy इंक्रीज होगी। ये देखिए, यानी कि इफ dq इंक्रीजेस, इसका मतलब हुआ if we supply the heat to a system at constant temperature, यानी कि if we supply और transfer heat to a system at constant temperature. प्यारे बच्चों, ये देखिए, कांस्टेंट टेम्परेचर पर अगर हम हीट इंक्रीज करेंगे तो फिर क्या इंक्रीज होगी? Entropy इंक्रीज होगी, क्योंकि ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगी। Then entropy increases.
अब हमें यह तो पता चल गया कि हीट सप्लाई करने पर Entropy इंक्रीज हो रही है, लेकिन जैसे ही कांस्टेंट टेम्परेचर पर हम हीट सप्लाई करते हैं तो आप जानते हैं उस सब्सटेंस की जो स्टेट है वो भी बदल जाती है। सॉलिड है तो गर्म करेंगे तो क्या हो जाता है, लिक्विड में बदल जाती है। और अगर लिक्विड है तो उसको हम हीट सप्लाई करेंगे तो क्या चीज़ बदल जाती है, क्या बन जाता है, वेपर बन जाती है, गैस बन जाती है। और यानी कि अगर हम ऐसा करते हैं तो हीट सप्लाई करते ही सॉलिड किस में कन्वर्ट हो जाता है, लिक्विड में। और लिक्विड किस में कन्वर्ट हो जाती है, अगर वो लिक्विड स्टेट पहले से है, हीट सप्लाई करेंगे तो वो वेपर। और हम एक और बात जानते हैं कि जो सॉलिड फॉर्म में सब्सटेंस होता है उसमें जो एटम मॉलिक्यूल वो ज़्यादा ऑर्डर्ड अवस्था में होते हैं, वो ऑर्डर में होते हैं। उसके कंपेरेटिवली जो लिक्विड है वो ज़्यादा डिसऑर्डर होते हैं। और लिक्विड से ज़्यादा Disorderness किस में होती है, वेपर्स में होती है, गैसेज में होती है। यानी ये जो है ऑर्डर जो है ये डिक्रीज होता रहता है। फिर सुन लीजिए, जैसे जैसे हीट सप्लाई करते हैं, as the heat supply at constant temperature to a system the entropy increases, ये हमने लिख दिया। साथ में हमें ड्यू टू इट, इसकी वजह से, इसका मतलब हीट सप्लाई करने की वजह से the state of state of substance changes, उस सब्सटेंस की जो स्टेट है वो बदल जाती है। दैट इज, आप इसको ये कह सकते हैं फ्रॉम सॉलिड टू लिक्विड। भाई जब हम सॉलिड अवस्था में है, हीट सप्लाई करेंगे तो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, लिक्विड में। और अगर वो पहले से लिक्विड अवस्था में है, लिक्विड टू गैसेस, तो वो गैस में बदल जाएगी। और हम ये भी जानते हैं कि liquid is more disorder in comparison to the solid, और gases are also more disorder even with comparison to the liquids. इसका मतलब जैसे जैसे हीट सप्लाई करते हैं Entropy इंक्रीज होती है और साथ में Disorderness भी इंक्रीज होता है। इसका मतलब Entropy के बढ़ने से Disorderness इंक्रीज होती है। तो हो गया ना इन दोनों का आपस में लिंक, रिलेशन सीधा सीधा कि with increasing entropy of a system the disorderness also increases. आप यही तो यहां लिखोगे, due to it disorderness कहिए या फिर और रैंडमनेस कीजिए इंक्रीजेस। ये देखिए, इसका मतलब सीधा सीधा लिंक हो गया Disorderness का Entropy से, दोनों एक दूसरे पर डिपेंडेंट हैं। With increasing entropy the randomness increases. प्यारे बच्चों, यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि so that entropy measures the disorderness of a system, तो आपको इस तरीके से एक्सप्लेन करना है। तो प्यारे बच्चों, आज हमने दो फिजिकल प्रॉपर्टीज Entropy की डिस्कस की। पहला हमने डिस्कस किया कि entropy measures the unavailable energy, और उसकी सहायता से हमने principle of increase of entropy या फिर principle of degradation of energy के बारे में पढ़ा, और अंत में हमने देखा कि entropy measures the disorderness of a system. तो प्यारे बच्चों, नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल रहे, रहेगा वो भी Entropy से संबंधित है। उसमें हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल, जैसा कि आपने pressure volume graph Carnot cycle का खींचा था, अब हम Entropy टेम्परेचर ग्राफ खींचेंगे और उसी की सहायता से कार्नोट इंजन जो है उसकी एफिशिएंसी भी का जो एक्सप्रेशन है वो भी ड्राइव करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो आप ज़रूर अपने इस चैनल IC Sir Physics से जुड़े रहें और इसके लिए बस आपको सिर्फ इतना ही करना है कि अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकॉन दबा दे, और अच्छा लग रहा है तो दूसरों को शेयर कर ले, और अच्छा नहीं लग रहा है तो कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएं कि क्या आपको इसमें कम अच्छा लगा है या इसको हम कैसे और फर्दर इम्प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले समय में कंप्लीट फिजिक्स आपको कंप्लीट नोट्स की फॉर्म में भी आपको मिलेंगे ताकि आपकी स्कोरिंग 100% रहे। यही मेरा लक्ष्य है और इसके लिए आपकी तरफ से मुझे लगातार मोटिवेट करना पड़ेगा इसी तरीके से लाइक और सब्सक्राइब करते हुए। और प्यारे बच्चों, मैं भी आपको आपकी तैयारी के लिए किस तरह से आप एग्जाम्स की तैयारी करें और पूरे अनुभव के साथ जो नोट्स हैं, मैं बुक की कम सहायता लेता हूँ, अपना जो अनुभव है पीछे का उसके आधार पर ही वो नोट्स बनाता हूँ, तो नोट्स भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम लोग बात करेंगे टेम्परेचर Entropy ग्राफ की। Thank you very much.